सो गाइस, आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप डिज्नी hotstar यूज़ करते हैं और उसके अंदर आप जब भी वीडियोस को प्ले करते हैं, मूवीज़ को प्ले करते हैं, किसी चीज़ को प्ले करते हैं तो आपको आपकी जो स्क्रीन है वो ब्लैक आ जाती है। अगर आपको ये प्रॉब्लम आ रही है, आपकी वीडियोस ब्लैक आ जाती है, आपकी स्क्रीन ब्लैक आ जाती है, blackscreen problem आ रही है आपको hotstar के अंदर, आपको क्या करना है इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। इस वीडियो में एंड तक बने रहेगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो इसके लिए मैं आपको तीन सॉल्यूशंस बताऊंगा, उनको अप्लाई करेंगे तो प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। सबसे पहले तो आपको hotstar पर लॉन्ग प्रेस करना है। जैसे आप इस पर लॉन्ग प्रेस करके रखेंगे, यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे तीन option, share, app info, uninstall. आपको ऐप इन्फो पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप ऐप इन्फो पर क्लिक करेंगे, देन उसके बाद यहाँ पर ऑप्शंस मिल जाते हैं स्टोरेज का और सबसे नीचे क्लियर डेटा का। सबसे पहले आप स्टोरेज पर क्लिक करिए, यहाँ पर क्लियर डेटा देखने को मिल रहा है, इस पर क्लिक करिए और इसका क्लियर ऑल डेटा कर दीजिए। क्लियर ऑल डेटा करने से पहले क्लियर कैश करके देख लीजिएगा, अगर आपकी प्रॉब्लम सॉल्व होती है या नहीं, फिर आप इसका क्लियर ऑल डेटा कर दीजिए। जैसे आप क्लियर ऑल डेटा करेंगे, आपने लॉगिन कर रखा होगा अपने नंबर से, अपने आईडी जो भी अकाउंट बनाया होगा वो लॉग आउट हो जाएगा। फिर से आप लॉगिन करके अपना hotstar यूज़ करेंगे तो आपको ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, आपकी स्क्रीन ब्लैक नहीं आएगी। ये काम आप कर सकते हैं। देन उसके बाद अगर फिर भी प्रॉब्लम एज इट इज़ बनी रहती है तो अपने मोबाइल को एक बार रीस्टार्ट कर लें, या फिर आप रिबूट कर लें, या फिर आप जो है ऑन ऑफ कर लें। जैसे आपका मोबाइल ऑन होगा और आप hotstar यूज़ करेंगे, प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी, आपको कोई प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगी। सिर्फ इतना सा काम आपको करना होगा गाइस, ठीक है। अगर आपको फिर भी प्रॉब्लम आती है मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा, आ, मैं आ, कोई और वीडियो भी आपके लिए बनाऊंगा। और फाइनली आपको एक और काम कर लेना है, आपको क्या करना है जान लीजिए। सबसे पहले आप hotstar जैसे ओपन करेंगे, आपको देखना है आपने जो है कौन सा अपना वो लिया हुआ है सब्सक्रिप्शन, ठीक है। यहाँ पर आप माई स्पेस में जाएंगे और माई स्पेस में जाने के बाद यहाँ पर आपको सब्सक्राइब पर क्लिक कर देना है। सब्सक्राइब पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको ऑप्शंस मिल जाते हैं, आप देख सकते हैं। अगर आपने यहाँ पर मोबाइल वाला वर्जन लिया होगा तो यहाँ पर आप देख पाएंगे, यहाँ पर वॉच ऑन वन डिवाइस, यहाँ पर सिंगल डिवाइस के अंदर ही आप इसको यूज़ कर सकते हैं। सेम अकाउंट में आप जो है सेम अकाउंट अगर दो मोबाइल में यूज़ कर रहे हैं तो एक मोबाइल में आपको blackscreen देखने को मिलेगी। तो यहाँ पर अगर आप सुपर वाला यहाँ पर 299 वाला यहाँ पर पैकेज सब्सक्राइब किया हुआ है आपने, तो यहाँ पर आप वॉच ऑन टू डिवाइस, मतलब आप यहाँ पर दो डिवाइस के अंदर इस अकाउंट को यूज़ कर सकते हैं, तो आपको blackscreen नहीं आएंगी। दो, अगर दो से ज़्यादा में यूज़ करेंगी तो थर्ड वाले में आपको जो है यहाँ पर blackscreen दिखाएगा ही दिखाए दिखाएगा, मतलब आपको blackscreen की प्रॉब्लम आ सकती है। हो सकता है तीनों में ही आए, हो सकता है जो थर्ड वाला है उसमें आए। तो यहाँ पर ये काम आपको देख लेना है। प्रीमियम ले रखा है तो आपको यहाँ पर चार डिवाइस तो मिल जाती हैं प्रीमियम के अंदर। 499 का जो पैकेज है इसमें आपको चार डिवाइस मिल जाती हैं। चार डिवाइस में आप इजीली यूज़ कर पाएंगे अपने डिज्नी hotstar को। अगर आपने फ्री वाला वर्जन यूज़ कर रहे हैं तो उसके अंदर सिंगल, अगर सेम नंबर से सेम अकाउंट आप दूसरे मोबाइल में भी डालते हैं तो भी आपको blackscreen problem आएगी। तो अपने अकाउंट को सिर्फ जो है इनके हिसाब से आप यूज़ कर सकते हैं, तभी आपको प्रॉब्लम आती है। तो देख लीजिएगा आपने कौन से वाला यहाँ पर लिया है, सुपर प्रीमियम या फिर मोबाइल वाला, तो आप चेक कर लीजिएगा। अगर आपको फिर प्रॉब्लम फिर भी सॉल्व नहीं होती है मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। लॉग आउट कर लीजिएगा गाइस, अगर आपने दूसरे मोबाइल में भी अपने अकाउंट को डाल रखा है या फिर आपका पासवर्ड किसी आपके फ्रेंड को पता है, उसने जो है लॉगिन करके रखा हुआ है, तो आप पासवर्ड चेंज कर लीजिए, फॉरगेट कर लीजिए, तो प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। पासवर्ड चेंज करने के बाद आप जो है सिंगल डिवाइस में चला के देखिए, प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर आपको फिर भी प्रॉब्लम आती है मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा, मैं आपके लिए कोई सोल्यूशन लेकर आऊँगा। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till bye, take care, love you all.